नमस्कार दोस्तों मैं आकाश जेन आप सभी का स्वावत करता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल जीए जीनियस अकेप्नी पर चलिए तो आज हम पढ़ेंगे आज प्रष्ट तनावर सरफेश टेंसन क्या होता है इसको आप ध्यान से सुनना कल की चीज़ में पूछूंगा अभी प्रष्ट तनावर जैसे अपनी गेली इकला शर्थी बैसी चलेगी तो यह मत सोचना मिल्गो सांती तो कोई लिखेगा नहीं हो बस सुनते जाना ध्यान से सरफेश टेंसन涼 प्रस्ट जैन्सर प्रष्ट टनाओ प्स एडिंग सके जाल्य में प्रस्ट चेंशऩ के लकदे ना थिक है rozp याय। जलो। आप तेहां लो आप बार बार क्या दीरेफ हुआ। आप कैसे भार बार गाय कहा है। कि कि केबल मुबाża ले शबी यजज लेक्ट नीकेश लेक्ट यजवार को उने से लग जा गलोगिन, फिर वाद में आपको मुबाई देख लेक् satisfied तो आप सांती से बैठ जाओगे द्यान से सुनना एक सांती से बैठ जाओगे कि आपको मजा आएगा सांती से बैठ जाओगे कि आपको मजा आएगा सांती से बैठ जाओगे द्यान से सुनना यहां पर एक एक चीज द्यान से अगर महारा पापा ने तो क्यों होगा आप बेकर के सांती से बेटो के बिचार करोगे आप मैं वहल क्यों हो रहा हूं? क्यों इन्हें दुखी कर रहा हूं? क्यों समझ समगपन? वह रहाइए सारी की सारी चीज़ों को आप सोचने लगोगे ऐसा तो नहीं कि डांस करने लगो अब आपने दिया ध्यान से सुनना, अगर आप तनाव में होगे, टेंसन में होगे, तनाव में हैं आप तनाव में हैं तो बताओ एरिया कम लोगे के जादा, एरिया कहलेंगे, ध्यान से सुनना, पापा ने मारा एरिया कम आपने दिया था छोटा गोटा एक्जाम कोई सा, फ यह तक उसने बता है, हाँ तु तो ग्राम सेवत बनने है जाने सुनना सेरी देवान लो यह जोब लगई और यह तो कुछ अपती हुए त्रक्या से एक तो गसिती हुए जाओ गई पापा आप कके अफोज़र जानतो अपलायो टनाव कम होगा तर गसिती तो आते हैं जाओ जादा होगा दियां से ल क्या किहा है ऊधा जानते है जब आप ठीम से अगव कोई तो आप वैद्र का मोगा और जब आप ध्यान देना, तनाव कम होगा, आपको tension 3 होगए, तो आपका area बढ़ जाएगा यह की यह चीज आपको physics में पढ़ना है, पानी के लिए, किस के लिए पढ़ना है? पानी के लिए, पानी की समस्या क्या है? पानी की समस्या है पानी की टेंसन है कि पानी गंदा है और पानी तंडा है ये इसकी समस्या है ज्यान दिना ये इसका तनाव है टेंसन है अगर पानी का तनाव जादा है तो पानी एरिया जादा लेगा कि कम लेगा एरिया कैसा लेगा कम लेगा अगर पानी गंदा है तो जादा फैलेगा कि एक जगे एकटा होने की सोचेगा एकटा होने की सोचेगा अगर पानी धंडा है जमा दिया तो आप एक जगे पर पानी रहेगा कि पूरे में फैलेगा एक जगे पर मतलब पानी की तेंसर में पानी की समस्या है पानी गंदा है और धंडा है अब इसकी समस्य दूर करने के लिए क्या करो पानी को साफ कर देंगे या पानी को गरम कर देंगे पानी को साफ कर देंगे या पानी को गरम कर देंगे तो इसी चीज को अपन को पढ़ना है किसमें प्रश्ट गराओं ध्यान से सुनना आप सारी चीज़ें फेबर में कैसे कोश्चन आएंगी सारी क्लियर हो जाएंगी तो पानी गंदा है और पानी थंडा है ध्यान से सुनना अब मझे क्या करना है धंडे पानी को गर्म करना है थंडे पानी को मझे क्या करना है गर्म करना है तिए तो मैं क्या करूएंगा पांजी में क्या मिला दूगा या तो धावन सोड़ा या से सुना धावन सोड़ा गावन सोड़ा बोले तो बीद्ध स्वाउडर ईया बीद E को सब्द्रों कि पता सकता है मैं आपरां केमिस्टी कार्बोरा कि इतो पेरां सुडा मैं कि प्रींद ुर्टिट के धूर्टुर्टूरियांस इटाउन्टूरीं यहां सबसके हैं सब्सक्राइब इन सोडा मतलब खाने बाला बेकरी में पाला jetzt अब ते सुनना कौन सा स्टोडियं कारवोनेट यह कौन सा सूडियं पाही कार्व कल एदि ज्यांडे सूनना ऐसा थो नहीं कि कपड़े दोने पाही आती है तो स्टोडियं पाही कारवोनेट है तो कोई बूलेगा कि मेरी आतों कपड़े खाना बनाने भी बाई आती है तो ऐसे नहीं ज्यान से सुनना वासे बेकिंग वासे बाई सोडियम बाई कार्बोनेट और इसका नाम कह रहागा? सोडियम कार्बोनेट अब आप थेयां से देखे नहीं कि जैसे पानी में डालती है और फिर कपड़े घलाती है तो चन्ती साफ होसादा है अच्छे से साफ हो जाते हैं, ये देखा है कर नहीं देखा है? कैसे पता चलेगा? कारबंडा ये ओकसाइड गेस गर्म होती है, ये कैसे पता चलेगा? स्वास बाहा निकालते हैं, तो धंडी के गरम? सबसे अच्छे हो उदारा में, आपने देखा होगा धंडों के समय में, लाइट चालूँ और आप रजाई के अंदर गुस गहाएं, यहां से सुनना, अब मम्मी बोलती है, बाहर लाइट बन तो कर दे, बाहर से चिलाएंगी लेकिन आपके करोगे, थोड़ा सा हाथ बाहन न यह रुकारवर्ण है रोकसाइड कैसी है, गर्म कैसे ध्यान से सुनना, तो जैसी आप पानी में मिलाते हो, पानी में मिलाते हो तो पानी गर्म हो जाता है, तो पानी की तनाव समस्या कम हो रही है के जादा हो रही है, पानी को गर्म करने पर उसका तनाव कम होगा के जादा कि जढ़ा से सुनने में चेहां भूगा सब्सके हैं एक पानी में अरच एरिया पड़ेगा कि नहीं, तो कपड़े के कौने कौने में जाएगा, कपड़े के कौने कौने में जाएगा, तो कौने कौने में से छुपी गंदगी निकाल देगा, तो पीपर में कोश्चन आएगा, कि डिटर्जेंट मिलाने पर पानी में, फिर कपड़े दोने पर कपड साफ हो जाते हैं बताईए प्रस्ट तनाव कम हो गया के जादा प्रस्ट तनाव टेंसन कम हो गया के जादा एरिया तो ध्यान देना है जहां भी अच्छा काम होगा वहां पे तनाव तनाव तो ध्यान से सुनना यह पानी आपने देगा कि कपड़े साफ हो गया आप देखना क थंडे पानी में अगर सफेद कपड़े डालतो तो सकुड जाती है और पीले पीले से पढ़ जाती है गरम पानी से कपड़े साफ, कपड़े साफ हो जाते हैं आसानी से द्यान से सुनना, दूसरा, आप ने देखा होगा, छोटे में आपने एक्सपरिमेंट किया होगा, आप सावन का भूल लेते हो, सावन का भूल, उसमें जैसे ही आप पैन का डखन, आजकल तो दूरों पैके पैनाते हैं, कता मोई फैक देते हैं, पहले पांच बाला आता था, तो उसको क्या करते हैं, आगे से खोला पीछे से खोला ऐसे डाला हो, बलूर बनते थे, बबल सबनते थे के नहीं बनते, यह नीम की लंटी तोड़ी देखो, मैं बता रहा हूँ, अगर उसको अगर आप पानी में, यह पानी है, अगर मैं पानी में पैंट डाल दूँ ऐसे, और फिर बबल बनाओ बनेंगे के नहीं, अगर इसी में मैं सरफ मिला दू, ध्यान दी नहीं है, यह सरफ का पानी, अगर मैंने इसमें सरफ मिला दिया, तो बता पानी गरम हो गया है के धंडा है, गरम ह गbakने जो तुद तुद ऐध सुन्न इसलंसा इस अठीट मैं जप्त सफारव सकतते। यहा थमिल भूदक्यौ पक्षाल – यहाँ ट। और अब प्रसीतना वहायदा को एकम है। प्रसीतना वहायदा को थे प्रसीतना वहायदा को एकम है। क्या में हैं तो एरिया अब मुझे बता चलो पानी के बुलोरों का बनना बढ़ बढ़िया पानी के बुलो बलों का बनना ज्यान से सुनना एंड में कॉशन कुछ हूँगा कफ रसतना उख कम होगा खप जारा तो ज्यान से समझना biblical verb स्वाभ्ताइन के बढ़ने लुक्तुर स्वादिश्टि लगता है के फदल कुछ हम ज्यान से सब्सेंड में इसे समझना भर कम होगा भर आयरीया शहना इंत्री पाचन होता है जीव है, नात ओर जीव है यान्त्री पाचन करते हैं लात आस आने पाचन जहां से सुनना दो ए जीव जीव कर तिछला वाला इसना कौंसा सुआत बताएगा नीटा असाहिव वाला पूंसा पहुंचा आएगा नम्कीन आएगा जान से सुनना आपने लिया गरम गरम तुमेटो सूप लिया अब तुमेटो सूप में टमाटर कैसी है खटे है अब आपने तुमेटो सूप गरम गरम पिया तो पूरे में ध्यान से सुनना क्या होगा पूरी चीप पर पहलेगा गरम है तो आपसे स्वाज आएगा अना धंदा होगा तो बीच वाले हीडिया में रखा रहेगा उसक्त चला जाएगा ध्यान देना लेकिन मेरा सबसे इंपो अब भाएगा के धंदा होगा वह समझ के हम सभी या तंडा है थंदा या धंदा है अगल पाईगा पेटो दोनों में ही बहेगा जाएगा तो अचाहे गरम और चाहे धंदा है पेट अउससे स्वाध की बाद चल रहा ही यहां पेट बंने की बाद पाद देनी इंदा है तो अगर पानी को मैं गर्म कर देता हूं तो इसका तनाव कम हो जाता और एलिया बहुत पड़ी हो इसको क्या कर देंगे साफ कर देंगे साफ करने के लिए में क्या मिला दो इसमें फिट करी मिला दो एलम फिट करी मिला दी में और किलोरीन और के मिला सकते हैं साथ करने प्रिचिंग पाउडर मिला दिया मिठी का तेल मिठी का जाँ आद दिया ति तो तेल साथ मिठी आप से दिया तो मिठी का तेल मिला के तक पी जाओ नेर नाम गत्थु चो मिलाने पर सफ हो जाताइ। तो छिखें है नाले पेरे रहते हैं आपिaining रूफर यह उसकook अपने देगए झें पप्रवे भी आपनी पुलीथी еще उसमी पानी को अभर भीמिनारी क्यों क्यों कि उसमें गंड़ी बहुत जादा है गंडा है तो एर्रया कम लेगा उसमें ôngको तरंग्याय नहींड तो निखते हैं, इस पाणि के लेयर जमी रहे घ्यार मच्छर बनाती है, मच्छर पूरे में जितना गंदा पानी होगे मच्छर बनाती हुए दिखेंकी affirmation तो नगर पाली का वाले आते हैं और उसके मिट्टी के तेल का चिछाव देती हैं तो मिट्टी के हाँ दुमा जैसा वाला अलग अलग चीजें पाउडर के रूप में डालते हैं तो क्या होता है मिट्टी का तेल जालते हैं मिट्टी का तेल पानी की उपर तेरता रहता है क्योंकि गनत पानी से कम होता है उसका तो कम गनत की चीछ जादा गनत की चीछ पर तेरती है तो पानी के होता है पानी की उपर मिट्टी का तेल डालते हैं तो उसका तनाव कम हो जाता है तो पानी का एरिया बढ़ जाता है उस पर जो गंदगी होगी वो नीचे चली जाएगी इसलिए बोलते हैं कि साफ कन्ने पर पानी को मच्छर का लारवा पानी में डूप जाता है म मच्छर मर जाते हैं, मच्छर नहीं मरते हैं, मच्छर तोड़ जाएंगी मच्छर का लारवा, तो मच्छर का लारवा पानी में डूबना रष्टे तरह कमी के कारण या ब्रदी के कारण, कमी के कारण अच्छा काम हो रहा हैं, अच्छा काम मच्छर मर रहा हैं, अच्छी बा पानी में दूबना पानी में दूबना प्रैस से टना कमी के करण न के ब्रत्दी के करण प्रैस टना कम तो यह लिया जाना अब ध्यान से सुनना कोई जो बड़े बड़े एक्टर रहते हैं। बोलीबोट के बुलीबोट के भी सारुब खान तो ुँकरोग, भिखी नि धी लिफ्त van, जलीनों आई-स्विट भनाव भिनाव के भीच पुले अपे, लंद्र मांने हो, जलीनों लेटे हो, फूले हो,inks वे शाजब करीदे ये भीचे, बूलेनों बान हो, मांनो को एक भडी तो जान हो किया देना ये लोग क्या करते दिदाते हैं तो गड़ी पाइय बनवा दीए जैसे ही बड़ी मौटी पानेगी क्या आता है तरंग आती है लहर आती है उसमें जैसी एलकोहल मिलती है तो उसका प्रस्ते तरौकम हो जाता है और लहर तेसी से उसका एरिया बढ़ जाता और एक तरफ जो पोर्ट से आरही हो गी वो फूरे में भेल जाएगी और गर तक आते आते हो सांथ हो जाएगी मतलब लहरों को सांत करने के लिए अ क्या मिला लेगे में ईहलो सुना एल् कोछल यहसा नहीं इनि तो आप भोलो के हाँ ऐल् कोछल खीर बड़े बड़े आदमियों का तनाव कमbert भी मेंसे नहीं अ यहाँ पाँंज़ का तनाव कमढ़ रहा है ज्यान से सुनना अगर घनत तो ज्यादा है ज्यान से सुनना अगर घनत तो ज्यादा है तो भी टेंस ज्यादा है ज्यान से सुनना घनत तो और घनत तो कम तो तेंस एडिया बढ़ जाएगा गनत तो मतलब उसके पार्टी का जितने पास में रहेंगी गंदगी की लियर जितनी पास में रहेंगी वो ज्यादा गनत तो वाली रहेंगी उसके उपर अब मैं कॉच्छन पूछू बटाओ पानी पर सुई का तेरना प्रस्त तनाव ज्यादा है या कम? पानी पर सुई का तेरना पानी पर सुई का तेरना तनाव ज्यादा है या कम है? ज्यादा है तो पास में आएगा घनत तो बढ़ेगा और सुई को आसानी से अपने उपर तेरना देगा पढ़ेगा पता सुई कोई बीचीज ज़र तो तेहरती रहेगी जितनी जादा गंदः कशा रहेगी तो कचला उपरी दिनी का पानी पैर और निर्मल लगन नदी बह रहेए तो नदी का पानी आप गंदः की निखेए कि साफ दिखेगा साफ तो जितना पानी साफ होगा उतना एरिया जादा होगा जितना घंदा पानी होगा उतना कम एरिया होगा यही बताता प्रेस्टनाओ तो द्यान से सुनना पानी में सुई का खेलना क्या है प्रेस्टनाओ जादा है या कम जादा है थेरने की प्रवुंती क्या कहलाती है? रस बनाओ अब मुझे बताना एक मैं द्रभur external को बना रहा हूं एक चत्रबुर बना रहा हूं एक मैं गोला बना रहा हूं और इक एक कुछ भी बना रहा हूं तो बताना आफ आप अब बताओ अब पानी की दून का गूल होती है, पास में आने कि सोच रहीं, ध्यान देना तो पानी की दून का गूल होती है पानी की बूंद का गोल होना ये पेपर में आता ल्यान देना गोल मतलब ऐसी वाली गोल ठीक है? पानी का बूंद का गोल होना भी किसके कारण है? प्रस्टिट तनाओ के कारण तो ये सारी की सारी चीजियां अगर मैं आपसे कोई भी पूछन पूछन तो इसमें बता पाओगी? प्रस्ट नाओ चलो तो आप देखो इसको दो मिट में इसमें कुछ भी आपको लिखना है वो लिखवा रहा हूँ और बता रहा हूँ ठीक है? अगर आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हूँ और अगर आप आगे ली वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे बताना, कमेंट करना, वीडियो को लाइक करना जै हिन बंदे मात्रम, जै जने हिंदर